सो हाई गाइस, देखिए बहुत सारे स्टूडेंट्स के जो है वो कमेंट आ रहे थे कि जो ESIC में यूडीसी, एमटीएस और स्टेनो की वैकेंसी निकली है, इसकी जो है वो फॉर्म फीस कब वापस आएगी। देखिए नोटिफिकेशन में जो है वो क्लियरली मेंशन है, मैं आप लोगों को पढ़वा दूंगा, लेकिन उससे पहले जो है मैं एक आपका कन्फ्यूजन क्लियर कर देता हूँ कि अगर अभी भी जो है वो आपने फॉर्म नहीं भरा है और आपको कन्फ्यूजन हो रहा है कि क्या हम जो है वो तीनों पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जी हाँ बिल्कुल कर सकते हो। यूडीसी के लिए भी कर सकते हो, एमटीएस के लिए भी कर सकते हो और स्टेनो के लिए भी कर सकते हो। तीनों के लिए जो है वो अपने स्टेट से भी अप्लाई कर सकते हो और ऐसा भी कर सकते हो कि अगर आपने जो है वो यूडीसी के लिए अपने स्टेट से अप्लाई किया है और एमटीएस के लिए जो है वो दिल्ली या मुंबई से कर रहे हो तो ऐसा भी कर सकते हो, ठीक है ना। तो ये मेरे ख्याल से डाउट आप लोगों का क्लियर हो गया होगा। दूसरी बात करते हैं कि इसकी फॉर्म फीस जो है वो कब रिफंड होगी। देखिए नोटिफिकेशन में जो है वो क्लियरली मेंशन है कि एस सी, एस टी और जो पी एच कैंडिडेट्स है, वुमेन कैंडिडेट्स है और एक्स सर्विसमैन है, इनकी फ़ीस जो है वो ढाई सौ रुपये है और इनकी फ़ीस जो है वो टायर वन एग्ज़ाम जब आप लोग दोगे ना तब आपकी फ़ीस जो है वो रिफंड हो जाएगी। यानी आपको जो है वो टायर वन एग्ज़ाम देना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने जो है वो टायर वन एग्ज़ाम किसी भी पोस्ट के लिए नहीं दिया तो आप लोग ये मान लीजिए आपकी फ़ीस जो है वो रिफंड नहीं होगी। रेलवे की तरह जो है वो लेट लतीफ़ी नहीं करेगा कि पैसे रिफंड करने में जो है वो एक से डेढ़ साल लगा दे। जब आपका टायर वन एग्ज़ाम हो जाएगा ना, उसका जो है वो बीस से पच्चीस दिन में आपका पैसा जो है वो रिफंड हो जाएगा। हाँ, जनरल कैटेगरी का जो है वो पैसा रिफंड नहीं होगा, ये जो है वो सिर्फ S C, S T, physical handicap, women और एक्स सर्विसमैन का ही जो है वो फॉर्म फीस रिफंड होगी। तो मेरे ख्याल से डाउट आप लोगों का क्लियर हो गया होगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।